हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आप सभी का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है उत्कर्ष सीयूईटी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज हम गहन विस्तारित विश्लेषण करेंगे सीयूईटी ज्योग्राफी सब्जेक्ट के कॉन्टेक्स्ट में। 2025 में क्या आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए, एग्जाम पैटर्न कैसा रहने वाला है, और आपको अगर पहले ही प्रयास में CUET UG एग्जाम क्रैक करना है तो उसके गोल्डन पॉइंट्स क्या-क्या होने चाहिए, इन सभी के बारे में गहराई से हम बात करेंगे। और जैसा कि कहा गया है, विकल्प बहुत मिलेंगे जीवन में राह भटकाने को, विकल्प बहुत मिलेंगे जीवन में राह भटकाने को, एक संकल्प उत्कर्ष ही काफी है मंजिल पाने को। तो पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत। चलिए आरंभ करते हैं महत्वपूर्ण टॉपिक का गहन विस्तारित विश्लेषण। जानेंगे एग्जाम पैटर्न के बारे में और समझेंगे 2025 में हम क्या उम्मीद कर सकते हैं और किस प्रकार से हमारी तैयारी होनी चाहिए। तो सर्वप्रथम जब हम एग्जाम पैटर्न को देखते हैं तो हमें यहां पे ध्यान में रखना है कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो इस एग्जाम को कंडक्ट करवा रहा है। तो ये करवा रहा है एनटीए। कौन करवा रहा है? NTA, national testing agency. अब देखिए, जो मोड ऑफ एग्जामिनेशन है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट तो है, लेकिन इस साल आपने देखा होगा जो एनटीए है वो ऑफलाइन मोड में भी चला गया है, पेन पेपर मोड में भी एनटीए ने एग्जाम कंडक्ट करवाए हैं। तो ये दोनों हमें यहां पर ध्यान में रखना है कि भाई ऑफलाइन भी ऑप्शन है और साथ में पेन पेपर मोड में भी एनटीए एग्जाम करवा रहा है। अब लैंग्वेज ऑफ एग्जाम क्या होगी? देखिए भाई साहब, तेरह लैंग्वेजेस हैं, इंग्लिश, हिंदी, आसामीज, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, उर्दू। इनमें आप अपनी परीक्षा का जो माध्यम है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसमें प्रश्नों का प्रकार सबसे महत्वपूर्ण ये आपको ध्यान में रखना है। जो प्रश्नों का प्रकार है, टाइप है, वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहने वाले हैं, एमसीक्यूज रहने वाले हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न रहने वाले हैं, ये आपको जरूर ध्यान में रखना है। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं, तो ये आप देखिए कितने हैं, पचास क्वेश्चन हैं। ड्यूरेशन ऑफ टाइम क्या रहेगा, पैंतालीस मिनट का रहेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। क्या नेगेटिव मार्किंग होगी? अगर गलत प्रश्न दिया, गलत प्रश्न, गलत, आ, उत्तर दिया गया प्रश्न का, तो क्या उसके लिए मार्क्स काटे जाएंगे? तो बिल्कुल आपको ध्यान में रखना है, मार्क्स काटे जाएंगे। अगर आप मार्किंग स्कीम क्या रहेगी, अगर आपने सही उत्तर दिया तो आपको प्लस फाइव मार्क्स मिल जाएंगे, मतलब एक प्रश्न के आपको कितने नंबर मिल जाएंगे, पांच नंबर। लेकिन अगर आपने गलत उत्तर दिया तो माइनस वन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो ये आपको जरूर समझना है एग्जाम पैटर्न के बारे में। कुल मिलाकर हमें यहाँ पे ध्यान में रखना है, हमें हमारे सब्जेक्ट के लिए 45 मिनट मिल रहे हैं, ये हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है। इसका मतलब हमें यहाँ पर सबसे पहले समय प्रबंधन के बारे में समझना चाहिए कि किस प्रकार से हमारी रणनीति हो कि हमारा टाइम मैनेजमेंट एक्यूरेट हो, with in the time frame हम सभी प्रश्नों को हल कर सके, उसके लिए हमारी पढ़ाई का स्तर है वो बहुत ही उम्दा होना चाहिए। और यहाँ पे जब हम पढ़ाई के स्तर की बात करते हैं तो नॉर्मल जो हमारे बोर्ड एग्जाम्स होते हैं उसमें विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, उसमें आपके एमसीक्यूज भी होते हैं, उसमें आपकी केस स्टडी बेस्ड भी होते हैं, साथ में शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन भी होते हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन भी होते हैं और मैप्स भी होते हैं। लेकिन यहां पे सोल जो टाइप ऑफ क्वेश्चन है वो कौन सा है आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से केवल एमसीक्यूज है। यहां पे हम बात कर रहे हैं भारत स्तर के प्रवेश परीक्षा की, जिसमें पूरे भारतवर्ष के जो बच्चे हैं वो एग्जाम देंगे। इसका मतलब कंपटीशन का लेवल बहुत ज्यादा हाई रहने वाला है और प्रश्नों का जो स्तर है वो भी यहां पर उच्चतर पाया जाता है। इसका मतलब आपको थोड़ा सा ज्यादा और ऊंचे लेवल पर मेहनत करने की आवश्यकता पड़ती है। उसके लिए गोल्डन पॉइंट्स क्या है जो आपको समझने हैं, जिसका आपको गहन विस्तारित विश्लेषण करना है। पहले आपको पता होना चाहिए कि मेरा सिलेबस क्या है। आपके सिलेबस में दो महत्वपूर्ण किताबें हैं। पहली किताब है फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी, जिसे हम कहते हैं मानव भूगोल के मूलभूत सिद्धांत। तो दूसरी किताब है इंडिया पीपल इकोनॉमी, भारत लोग एवं अर्थव्यवस्था। इन दोनों किताबों में कुल मिलाकर अगर हम देखें तो जो अध्याय हैं, दूसरी किताब में भारत के संदर्भ में है, पहली किताब में विश्व के संदर्भ में। तो इनको अब आपको चार कैटेगरी में डिवाइड कर लेना है। पहली जो कैटेगरी है वो है महत्वपूर्ण तथ्य कौन से हैं, दूसरी कैटेगरी में महत्वपूर्ण आंकड़े कौन से हैं, तीसरी कैटेगरी में महत्वपूर्ण मानचित्र कौन से हैं और चौथी कैटेगरी में महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट कितने हैं। तो इसका मतलब जब आप आंकड़े अलग करेंगे, तथ्य अलग करेंगे, मानचित्र अलग करेंगे और संकल्पनाएं कॉन्सेप्ट अलग करेंगे, तो ब्रॉडर तरीके से आपके सामने एक तस्वीर बनकर आ जाएगी कि भाई रिमेंबरिंग वाला कौन सा कौन सा है जो मुझे केवल रिमेंबर करना है, याद करना है, कौन से ऐसे आंकड़े हैं जिनका मुझे एनालिसिस करना है, है या नहीं है, बिल्कुल ये आपको समझना है। कौन से ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जहां पे मुझे अपना दिमाग अप्लाई करना है, एप्लीकेशन पे मुझे जाना है, एप्लीकेशन बेस्ड, कॉम्पिटेंसी बेस्ड तार्किकता बेस्ड, बुद्धिमत्ता बेस्ड मुझसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इसके बारे में आपको पूरा का पूरा ध्यान लगाना है अच्छे तरीके से। इसका मतलब हर कॉन्सेप्ट से, हर पैराग्राफ से, हर मानचित्र से, हर टेबल से, हर आंकड़े से क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं उनको आपको समझना पड़ेगा, उनको आपको गहराई से देखना पड़ेगा। और इसके लिए बहुत ही बढ़िया सुविधा उपलब्ध है उत्कर्ष CUET ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। यहाँ पे बहुत ही हाई लेवल पे जो एमसीक्यूज हैं उनके माध्यम से आपका असेसमेंट, मूल्यांकन करवाया जाता है। साथ ही यहाँ पर जो फैकल्टी मेंबर्स हैं वो बहुत ही बढ़िया तरीके से हाईएस्ट लेवल पे आपको कॉन्सेप्ट बहुत गहराई से समझाते हैं। और साथ ही आपको समझना है समय-समय पर आपके लिए विभिन्न प्रकार के जो टेस्ट सीरीज हो गई, मॉक टेस्ट हो गए, विभिन्न प्रकार की एग्जाम से पहले मैराथन कक्षाएं होगी, वो सब आयोजित की जाती हैं जिससे आपकी तैयारी शानदार हो सके, धुआंधार हो सके। और एक बिंदु आपको जरूर समझना है, जैसे जैसे, अ, CUET के एग्जाम हो रहे हैं, पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल और विभिन्न वर्षों में वैसे वैसे कंपटीशन और भी कठिन होता जाएगा। ये आपको समझना है। प्रश्नों का जो लेवल है वो और भी हाई से हाईएस्ट लेवल पर बढ़ेगा, उसके लिए आपको तैयार रहना है। अभी से हाईएस्ट लेवल पे जो क्वेश्चंस हैं उनकी तैयारी करते रहना है। बिल्कुल, तो आपने एग्जाम पैटर्न समझा, जो महत्वपूर्ण बिंदु हमने यहाँ पर डिस्कस किए वो आपकी तैयारी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले हैं। और साथ ही आपको एक जो बिंदु है, एक लक्ष्य है, वो निर्धारित कर लेना है कि 2025 में पहले अटेम्प्ट में ही मुझे CUET एग्जाम क्रैक करना है, जिससे मेरा अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी में एडमिशन सुनिश्चित हो सके और आगे मैं आराम से अपने कैरियर के डेवलपमेंट में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकूं। तो wishing you all the very best, bye, best wishes, take care, geographers.